स्क्रीन पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे पूरे 19000 का लोन जो है अप्रूवल हो चुका है। और ये लोन कितना दिन के लिए मिला है तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, तीन महीना के लिए मिला है। और ये जो लोन कंपनी है ये क्लेम करता है कि भैया अगर आप हमारी कंपनी से लोन लीजिएगा तो ना तो आपका CIBIL स्कोर हम चेक करेंगे, ना ही आपसे इनकम प्रूफ मांगेंगे और ना ही बैंक स्टेटमेंट। सिर्फ आपको करना क्या होगा, केवाईसी कंप्लीट करना है। जैसे आप केवाईसी कंप्लीट कीजिएगा उसके बाद सिंपल सा बेसिक इन्फॉर्मेशन डालना है, ठीक है। बेसिक इन्फॉर्मेशन डालिएगा, केवाईसी कीजिएगा, अकाउंट नंबर दीजिए और जो भी लोन अमाउंट आप लेना चाहते हैं एक हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार तक का ये जो कंपनी है लोन ऑफर करता है। और उसके बीच में अगर आपका अप्रूवल आ जाता है तो इमीडिएट सिर्फ दो मिनट के अंदर आपको लोन मिल सकता है। तो फ्रेंड, अगर आपका CIBIL स्कोर ख़राब है, आपको लोन का दरकार है, आप लेना चाहते हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है कि कौन से कंपनी से मिलेगा, तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर इस एप्लीकेशन के बारे में हर एक डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ एक्सप्लेन करने वाला हूं, जो कैसे कर कर अप्लाई कीजिएगा, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है, कितना दिन के लिए लोन देता है, कितना इंटरेस्ट लगता है और ये कंपनी एनबीएफसी से रजिस्टर है या नहीं है। और लास्ट में मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा क्या इस एप्लीकेशन से आपको लोन अप्लाई करना चाहिए या नहीं। देखिए, कंपनी जो क्लेम करता है वो सच हो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, इसका पूरा हम लोग जो है यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए स्क्रीन पे एप्लीकेशन को जैसे ही आप इंस्टॉल कीजिएगा, सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि आपका बेसिक जो नाम है उसको डालिए, फिर आपको ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद यहाँ पे आपका मंथली इनकम क्या है उसको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। रेफरेंस नंबर एक देना पड़ेगा, जैसे कि आप लोन ले रहे हैं तो आपका कोई भी फैमिली मेम्बर का एक नंबर ये ऐप्स यहाँ पर मांगता है, ठीक है। फिर से यहाँ पे रेफरेंस का नाम पूछा जाएगा, आपका जो पैन कार्ड का नंबर है उसका यहाँ पे डिटेल्स पूछा जाएगा, उसके बाद एक ईमेल आईडी पूछा जाएगा। जब ये सारा डिटेल्स आप कंप्लीट करेंगे तो आप लोगों का जो बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला फॉर्म है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर डालना है। अब जैसे ही आप अपना आधार कार्ड का नंबर डालिएगा, आपको एक कैप्चर यहाँ पर दिया जाएगा, जिस कैप्चर को यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कीजिएगा, आपका जो भी रजिस्टर नंबर होगा आधार कार्ड के में, उसमें आपको एक वेरिफिकेशन कोड भेजा जाएगा। उस वेरिफिकेशन कोड को डालने के बाद आपका जो भी लोन अमाउंट स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, सिंपल सा उसको ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ये ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है, आपको सिंपल सा बैंक सेलेक्ट करना है, जो कौन सा बैंक आपका यूज करते हैं उस बैंक का आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल के कंफर्म कीजिए और कुछ इस प्रकार का लोन अप्रूवल होकर आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये तो था प्रोसेस, लेकिन अब इस लोन को अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, क्राइटेरिया क्या है, हर एक डिटेल्स जानना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे कंपनी के अबाउट सेक्शन पे आए हैं, तो सबसे पहले ऊपर में ही कंपनी ने यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि हमारा जो कंपनी है वो, वो एन lending partner French friend private limited के नाम से रजिस्टर है और ये आरबीआई ऑथराइज लेंडिंग पार्टनर है। यहाँ पे देखिए कंपनी ने क्या मेंशन किया है, मैं आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन पे एक एक डिटेल शेयर करता हूँ। देखिए दो मिनट अगर आप इस वीडियो को देखने में दे देते हैं तो आपको समझ बेटर आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे fast loan approval quick disburse with 100% online process, यानी कि कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट्स नहीं देना है, जो भी प्रोसेस होगा वो तुरंत आपको इमीडिएट जो है लोन मिलेगा और तुरंत आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र भी किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको पैसे की इमरजेंसी, चाहे मेडिकल एक्सपेंस के लिए करना है, चाहे आप स्टूडेंट हैं तो आपको पैसे की दरकार पड़ गया उसके लिए आपको लोन लेना है, चाहे शॉपिंग करना है, पेमेंट करना है, स्कूल का फ़ी भरना है, कुछ भी पर्सनल रीजन देकर आप यहाँ से इस कंपनी से लोन ले सकते हैं। जो टर्नओवर मिलेगा, ठीक है, अब लोन लिए तो फाइनली उसका पेमेंट भी करना पड़ेगा। पेमेंट करने के लिए जो आपको टाइम मिलेगा वो कितना दिन के लिए कंपनी क्लेम करता है, यहाँ पे कह रहा है कि मिनिमम जो आपको टाइम मिलेगा वो बरसठ दिन का, यानी कि साठ दो बरसठ, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर टाइम की बात करें तो छः महीना, यानी कि 180 दिनों का, ठीक है। अब यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात अगर करें तो यहाँ पे देखिए कंपनी ने साफ मेंशन किया है जो मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो 12% और ज़्यादा से ज़्यादा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके ऊपर अप्लाई हो तो 36%, इससे ज़्यादा नहीं लगाया जा सकता है, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं और सबसे पहले यहाँ पे देखिए मिनिमम और मैक्सिमम लोन अप्लाई कितना किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए कंपनी ने कहा है कि मिनिमम आप इस कंपनी से 2000 और मैक्सिमम की बात करें तो 25,000 से ज़्यादा यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते और इससे ज़्यादा कंपनी प्रोवाइड भी नहीं करवाता है, ठीक है। अब यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट्स को लेने के लिए डॉको डॉ, इस लोन को लेने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगा, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर दिया है डॉक्यूमेंट्स में। यहाँ पे हम चलते हैं डॉक्यूमेंट्स में, यहाँ पे देखिए सिंपल सा आपको एक एड्रेस प्रूफ दिखाना है, तो एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड अवेलेबल होता है और यहाँ पे एक सेल्फी लगेगा, ठीक है, लाइव सेल्फी, आपका जो फ्रंट कैमरा है उसमें एक लाइव सेल्फी लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर देना है और आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेल्स देना है, क्योंकि जो लोन अमाउंट अप्रूवल हुआ वो डायरेक्ट बैंक अकाउंट के अंदर भेजा जाता है, बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करें तो भैया अगर आपका एज लिमिट 18 साल प्लस है तभी अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। और आपका जो इनकम जो है वो पंद्रह हज़ार होना चाहिए, Income proof का डिमांड नहीं है, लेकिन जब आप फॉर्म को फिल करेंगे तो वहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार डालना है, आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर यहाँ पर लोन मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कंपनी गुड़गांव हरियाणा का कंपनी है, ऐसा यहाँ इसके अबाउट सेक्शन पे लिखा हुआ है। चलिए अब एप्लीकेशन का यहाँ पर नाम की बात करते हैं तो सबसे पहले देखिए एप्लीकेशन का नाम है rupee Reddy personal loan app और इसका रेटिंग है थ्री पॉइंट का और डाउनलोड कितना है पाँच लाख, एप्लीकेशन का डाउनलोड है पाँच लाख।
पचास लाख, पाँच लाख नहीं पचास लाख डाउनलोड है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि 50 लाख एप्लीकेशन का डाउनलोड है। अब 50 लाख में से मैं मानता हूं कि दो, दो पाँच लोग, लोगों को लोन भी मिला होगा। अगर वहाँ पे लोगों का पॉजिटिविटी क्या है तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे रिव्यू चेक करें तो वेरी नाइस एंड फ्रेंडली यहाँ पे इन्होंने बताया। फिर यहाँ पे very very bad customer service यहाँ पे बताया। इस प्रकार का रिव्यू अगर चेक कीजिएगा इस एप्लीकेशन का तो मिला जुला रिव्यू यहाँ पर देखने को मिलता है। यानी कि ऐसा लगेगा, कई बार लगेगा कि एप्लीकेशन अच्छा है, ठीक है, लोन प्रोवाइड करवाता है लो CIBIL पर, ठीक है, ये बिना Income Proof का लोन प्रोवाइड करवाता है। कई बार ऐसा लगेगा कि लोगों का नेगेटिविटी इस एप्लीकेशन के प्रति क्यों रिव्यू दिया गया है। तो देखिए वो अपना अपना मैटर है। अगर आप लोन अप्लाई कीजिएगा, आपको सर्विस अच्छा लगेगा तो आप जाहिर सी बात है पॉजिटिव रिव्यू दीजिएगा। किसी कारणवश से अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप नेगेटिव रिव्यू दीजिएगा। रिव्यू देना अपना काम है। लेकिन मैं बता दूं कि अगर आपको पर्सनली पूछना है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको अगर काफ़ी ज़्यादा पैसे की नीड है, ज़रूरत है, तभी किसी भी एप्लीकेशन में ट्राई कीजिएगा। इसमें क्या किसी में नहीं तो ट्राई ही नहीं कीजिए, क्योंकि आप अगर लोन ले रहे हैं तो उसका पेमेंट भी टाइम पर करना है। अगर आप टाइम पर पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो आप लोन मत अप्लाई कीजिए, क्योंकि डिले अगर आप करते हैं तो बहुत सारा जो कंपनी का पेनल्टी चार्ज होता है, फिर कंपनी कॉल भी कर सकता है, या तो फिर जो है आपका CIBIL स्कोर भी इम्फेक्ट करेगा। तो इन सब बातों का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पर्सनली बता दूँ कि मैं कोई ये कोई भी एप्लीकेशन का प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। मेरा काम है सिर्फ आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देना, सही जानकारी देना, ताकि अगर आपको सच में पैसे की ज़रूरत हो, नीड हो, तो आप सही एप्लीकेशन पर ट्राई कर सके और आपको लोन मिल सके। और यहाँ पे देखिए, कल ही मैंने एक वीडियो डाला जिसमें मैंने बताया कि बहुत परेशान था मैं, कल कहीं पे घूमने जा रहा था, वहाँ पे मेरा एक दोस्त था जिन्होंने मुझसे बातचीत किया और उन्होंने बताया कि मैं बहुत सारे लोन एप्लीकेशन पर ट्राई किया, लोन नहीं मिला। अब ऐसा कौन सा एप्लीकेशन है जिससे कि लोन मिल सकता है? तो लाइव proof उसको मैंने, लाइव proof इस वीडियो में मैंने उसको लोन दिया और जहाँ तक हो सका कि मैंने उसका मदद भी किया, मदद किया और एप्लीकेशन के बारे में बता दिया। तो अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख लीजिए कि बिना Income Proof का personal loan कैसे मिलता है, कौन सा एप्लीकेशन से ट्राई करना है, क्या एलिजिबिलिटी है। और इस प्रकार का देखिए थ्री बेस्ट ऐसे लोन एप्लीकेशन का नाम हमने इस वीडियो में बता रखा है जिसमें बिना Income Proof का personal loan मिलता है। तो इस वीडियो को देखिए। अब यहाँ पे देखिए फाइव best loan company जो कि लो CIBIL पर भी लोन देता है, तो इस वीडियो को देखिए। यानी कहने का तात्पर्य है कि हमारे चैनल पर बहुत प्रकार के वीडियो हमने अपलोड कर रखा है, उस सब वीडियो को भी देखकर आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को शेयर किया, आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में रह गया है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। चलिए फ्रेंड, मिलते किसी अगले वीडियो।